Audio Jungle.
नमस्कार दर्शकों, INBCN News के छोटे उस्ताद कार्यक्रम में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। छोटे उस्ताद इस शब्द में ही कितना बड़ा मतलब छिपा हुआ है। उस्ताद छोटे हैं लेकिन उनके कमाल काफी बड़े हैं। इसी श्रृंखला में हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो में ऐसे ही एक छोटे उस्ताद मौजूद है जो महज छठी क्लास में है, लेकिन उनके कारनामे बड़े-बड़े कलाकारों से भी ऊपर है। जी हाँ, इस वक्त अभी हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है मोइन कच्छी, जो छोटी उम्र में ही काफी बड़ी कलाकारी करते हैं। तो आइए आज उनसे हम आपकी मुलाकात करते हैं और खुद उन्हीं से जानते हैं उनका ये सफर। तो मोइन, आपका हमारे कार्यक्रम में का बहुत स्वागत है। तो मैं जानना चाहूंगी कि आप दर्शकों को अपना परिचय ना खुद ही दे दीजिए।
हेलो दोस्तों, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं लिटिल स्टार मोइन कच्छी और आज मैं आया हूँ INBCN NEWS के स्टूडियो में। तो मैं इनकी पूरी टीम का आभार करना चाहूँगा कि इन लोगों ने मुझे अपने स्टूडियो में बुलाया, इस लायक समझा कि मैं यहाँ पे इंटरव्यू दे रहा हूँ। Thank you.
मोइन, तो सबसे पहले आप जितनी एनर्जी से बात कर रहे हैं तो उसे ही देख के अभी पता चल जाता है कि आप कितने बड़े कलाकार हो और कितनी अच्छी तरह से अपने क्षेत्र में कामयाब हो। तो आपने एक्टिंग की शुरुआत कब से की, ये सफर कैसा रहा, अभी क्या चल रहा है और आगे आप क्या करना चाहते हो?
एक्टिंग की शुरुआत तो मैंने की थी जब मैं पाँच साल का था और अभी आगे मेरी अभी फिल्म फ्लोर पे है, जहाँ पे अभी मैंने एक बॉम्बे में बहुत बड़ी फिल्म की है, बट उसका भी नाम उन लोगों ने डिक्लेयर नहीं करा है। हाँ, अभी मैंने एक फिल्म की है जिसमें मैं एक आर्मी सोल्जर के बेटे के बचपन का रोल कर रहा हूँ, जिसका नाम है द बैटल एंड फोर्ट। और अभी मैंने हमारी फिल्म रिलीज़ हुई है अब तो जागो, अब तो जागो टू, और अभी हमारी फिल्म बनने जा रही है अब तो जागो थ्री भू, जिसके डायरेक्टर है मोहम्मद कच्छी, राइटर है पंडित राम कुमार उपाध्याय और प्रोड्यूसर है मेरी मम्मा। और आगे अभी बहुत से मैं आप लोग की दुआ आशीर्वाद चाहिए कि आगे मैं और बढ़ूँ।
तो मोइन, जैसे कि आपने बताया आप अभी छठी क्लास में पढ़ते हैं, तो एक्टिंग और अपनी स्टडीज को आप कैसे मेंटेन कर लेते हैं?
एक्टिंग और स्टडीज़ को मेंटेन, मतलब मैं एक्टिंग करने जाता हूँ, फिर मैं आके उससे अपना पूरा कवर कर लेता हूँ।
तो कभी एक्टिंग और स्टडी ये दोनों के बीच में अगर आप कभी तालमेल बिगड़ा है अब तक, या फिर आप मैनेज काफी अच्छी तरह कर लेते हैं?
मैनेज कर लेता हूँ मैं।
तो हो जाता है। तो देखा आपने, जहां हमें एक काम से दूसरे काम में जाने को हमें, अ, टाइम वक्त नहीं मिलता, वहीं एक छोटा सा बच्चा किस तरह अपनी लाइफ को मेंटेन कर रहा है और जो उसे पसंद है वो काफी अच्छे तरीके से उस पर केंद्र बनाकर उसे निभा रहा है।
हाँ।
तो मोइन, मैं ये जानना चाहूंगी कि इस एक्टिंग के सफर में आपका जो रोल मॉडल है, जिससे आप, अ, प्रशिक्षित ले रहे हो, वो कौन है आपका?
एक तो मैं खुद हूँ और एक तो बहुत सारे एक्टरों का मैं फ़ैन भी हूँ, जैसे अमिताभ बच्चन, शाहरुख खान, धर्मेंद्र और मेरे पापा मेरे पापा से भी मैं इंस्पिरेशन लेता हूँ। और मेरे पापा मम्मा ने मेरे पीछे इतनी मेहनत की कि आज मेरा हौसला इतना बुलंद हो गया है कि मैं INBCN NEWS के स्टूडियो में बैठा हूँ आज इस मुकाम पे।
तो मोइन, आगे आप एक्टिंग करियर में ही अपना करियर बनाना चाहते हो या फिर स्टडी से आप आगे क्या बनना चाहते हैं?
मैं एक्टिंग करियर में ही अपना एक्टिंग में अपना करियर बनाना चाहता हूँ और स्टडीज़ को भी मैं महत्व दूँगा।
हाँ, तो मोइन, एक्टिंग के अलावा आपको और क्या-क्या पसंद है?
एक्टिंग के अलावा मुझे ड्राइंग पसंद है, मुझे सिंगिंग पसंद है, मुझे खेलना पसंद है। मैं अपने बिल्डिंग में खेलता हूँ मतलब खेलता हूँ, पढ़ाई भी करता हूँ। मतलब जो जो मैं हमारी जो दीनी तालीम है उसको भी मैं इक्वल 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 जितनी भी चीज़ें सबको इक्वल में टाइम देता हूँ।
बहुत अच्छा अ, मोइन, तो आपने जैसे मुझे बताया कि आपको गाना भी काफ़ी अच्छी तरह आता है, तो क्या हम कुछ सुन सकते हैं?
जी। जी बिल्कुल।
तो चलिए सुनाइए फिर, जो आपको पसंद हो वो सुना दीजिए दो पंक्तियाँ।
वन टू थ्री फोर। जिंदगी एक सफर है सुहाना, यहाँ कल क्या हो किसने जाना। हाँ जिंदगी एक सफर है सुहाना, यहाँ कल क्या हो किसने जाना। अरे अल्ले अल्ले ओ, अल्ले अल्ले ओ, अल्ले अल्ले ओ, अल्ले अल्ले ओ, टी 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 टी, अल्ले अल्ले ओ, अल्ले अल्ले ओ, अल्ले अल्ले ओ। चाँद तारों से चलना है आगे, आसमानों से बढ़ना है आगे। अरे चाँद तारों से चलना है आगे, पीछे रह जाएगा ये जमाना। यहाँ कल क्या हो किसने जाना। हाँ जिंदगी एक सफर है सुहाना, यहाँ कल क्या हो किसने जाना।
वाह मोइन, बहुत बढ़िया, बहुत ही प्यारी आवाज़ में आपने संगीत गाया। इतना अच्छा आपने गायन किया, तो आपका इसमें आप किसे गुरु मानते हो या आपका फेवरेट सिंगर कौन है?
मेरे फेवरेट सिंगर है किशोर साहब, रफ़ी साहब और मेरे पापा ही मुझे घर में इस सिंगिंग की ट्रेनिंग देते हैं।
आज के ज़माने में जहाँ बच्चों को, बड़ों को पॉप म्यूज़िक पसंद है, वहाँ एक बच्चा जो कि क्लासिकल संगीत को इतना महत्व दे रहा है, ये काफ़ी ही अच्छी बात है और काफ़ी अच्छा लगा सुनकर आपके मुँह से ये किशोर कुमार का वो गाना काफ़ी अच्छा लगा। तो मोइन, अब मैं आखिरी सवाल आपसे ये जानना चाहूँगी कि आगे आपका एक कोई बड़ा सपना जो आप उससे पूरा करना चाहते हो, वो क्या है आपका?
मेरा सपना यही है कि मेरी मम्मी पापा को मैं अपने अच्छे अपने बलबूते पे बहुत अच्छे से रखूँ और मेरा एक्टिंग में करियर बहुत अच्छा बन जाए। ये मेरा एक्टिंग में अपना करियर बनाने का सपना है।
तो मोइन, आप बातें इतनी अच्छे कर रहे हैं तो मैं ये जानने के लिए बहुत उत्सुक हूँ कि मैं आपसे छोटा सा एक्टिंग का डेमो देखूं। तो आपके कोई फेवरेट, कोई मन पसंदीदा जिसकी आप एक्टिंग करके थोड़ी सी दिखाएंगे मुझे?
जी दिखाऊंगा। तो अभी मैं एक्टिंग करने जा रहा हूँ चिड़ियाघर के एक किरदार की जिसका नाम है गदा प्रसाद।
काफी फेमस है वो, उसे कौन नहीं जानता।
हम्म। नमस्कार अक्सा जी, आपने हमें अपने स्टूडियो में बुलाया इसलिए हम आपके शुक्रगुजार हैं।
बहुत बढ़िया, मतलब गदा प्रसाद लिटिल को हमने लिटिल की आवाज में हमने सुना। और कोई?
अच्छा है। <laughs> अच्छा है कि आपने मुझे स्टूडियो में बुलाया, अच्छा है। <laughs> मैंने देखा है इस चैनल को, बहुत चलता है, अच्छा है। <laughs>
ये बताने की जरूरत नहीं आपने किसकी किया, यकीनन ये बाल नाना पाटेकर है। बहुत अच्छे, आपसे मिलकर बहुत अच्छा लगा, आपसे बातें करके बहुत अच्छा लगा और यकीनन जो बच्चे, जो लोग, जो फैमिली पेरेंट्स आपको देख रहे हैं ना, वो भी अपने बच्चों को ऐसे ही आगे बढ़ने के लिए आपसे प्रेरणा ले रहे होंगे।
Thank you.
काफ़ी अच्छा लगा आपसे बात करके और आप बातें काफ़ी अच्छी करते हैं। यकीनन एक्टिंग करियर में तो ज़रूर आप, ज़रूर ही नहीं, आप हो ही एक नन्हे उस्ताद ही, आगे भी आप बनकर बड़े उस्ताद बनो। तो ये थी हमारी आज की खास मुलाकात जिसमें हमने बात की मोइन कच्छी से, जो है आज के हमारे नन्हे बाल कलाकार। बाकी अन्य खबरों के लिए देखते रहिए INBCN NEWS। नमस्कार।
Audio Jungle.